हाय, गुड इवनिंग। क्या हाल है आप लोगों का? सब बढ़िया है?
बढ़िया है सर।
पढ़ाई में मजा आ रहा है?
टेंशन चल रही है।
Yes sir.
आ रहा है?
Yes sir, बहुत।
चलिए, बहुत अच्छी बात, वेरी गुड। आज हम कुछ पढ़ने का प्रयास करते हैं, रिसेंट है और कल इससे रिलेटेड हमारा एक केस भी है, तो मैंने सोचा कि चलो लोगों को बता दिया जाए, स्टूडेंट्स को बता दिया जाए, ताकि ये चीज़ें क्लियर हो जाए। मैं बहुत बेसिक से स्टार्ट करूँगा, एक सिंपल सा क्वेश्चन कि क्रिमिनल Jurisprudence में Victim का क्या राइट। मैं दोबारा बताऊँ, Victim मतलब क्या होता है, कोई बता सकते हैं? जिसके साथ वो घटना हुई है,
अत्याचार हुआ।
अत्याचार हुआ है। मोटा मोटी एक बहुत ही लेमैन शब्दों में यदि बात किया जाए तो हम कह सकते हैं कि जिसके साथ जाति हुई है, जिसके साथ अ, अत्याचार हुआ है, वही Victim है। लेकिन ये कहना LAW के इन अकॉर्डेंस में सही नहीं है पूर्णतः, क्योंकि LAW कहता है section two W A of the CrPC which says कि भाई Victim वो भी है जो उसका लीगल हेयर है।
हाँ जी।
मान के चलते हैं किसी लड़की के साथ कुछ हो जाता है, उसका लीगल हेयर भी Victim के डेफिनेशन में आता है। मैं इसमें बहुत ज्यादा अंदर नहीं जाऊँगा। एक बेसिक सा प्रश्न जो है कि Victim का क्या राइट है, उसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम समझने का प्रयास करेंगे। मैंने इसलिए भी ये चीज अभी आपको बताना उचित समझा क्योंकि कल एक मेरा केस है और जो लड़की है वो प्रोसिक्यूट्रिक्स है, जिसके ऊपर 376, समझते हैं आप 376 नहीं,
Yes sir, rape.
Punishment of rape sir.
Yes sir.
रेप की बात करते हैं, ठीक है, 375, 376 रेप की बात है।
रेप का है सर।
नाउ क्वेश्चन इज कि क्या कल मुझे जज साहब अलाउ करेंगे कि हाँ आप Victim को रिप्रेजेंट कर सकते हैं? नॉर्मली क्या होता है क्रिमिनल सिस्टम में वो मैं आपको बताऊँ, और आपको पता है, मेरे सारे स्टूडेंट्स को पता है क्या है क्रिमिनल सिस्टम कैसे काम करता है साहब। एक स्टेट है, एक स्टेट है जो कि ये कहता है कि मैं सारे लोगों को, सिटीजन्स को प्रोटेक्ट करूँगा, नॉट ओनली सिटीजन्स, बाहर के लोगों को भी प्रोटेक्ट करूँगा, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करूँगा, ताकि कोई तुम्हें मारे ना, मर्डर ना करे, रेप ना करे, अत्याचार ना करे, क्रुअलिटी ना करे, ग्रीवियस हर्ट ना करे, बहुत सारे एग्जांपल्स। और तुम क्या करो कि राइट टू रिटेलिएशन वाला जो, जो आपका पावर था, राइट था, वो बेसिकली आप मुझे सबमिट कर दो। ये मैंने कई बार बताया है सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी, और इसीलिए स्टेट एग्जिस्टेंस में आया। और यदि आज के डेट में कोई किसी का रेप करता है, मैं यदि यहाँ पे बता रहा हूँ कि कल केस है तो केस इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए। यदि इस लड़की का रेप हुआ तो ये लड़की क्या है? Victim है। जो लड़का किया वो है क्या है? accused है। स्टेट पिक्चर में आया इसलिए क्योंकि स्टेट ने प्रॉमिस किया था इस लड़की को कि मैं तुम्हारा रेप होने नहीं दूंगा, मैं तुम्हें सिक्योरिटी प्रोवाइड करूंगा, but state has failed to provide proper security to this girl. That's why अब क्या कर रहा है स्टेट? अब स्टेट कर रहा है अच्छा सिक्योरिटी तो मैं प्रोवाइड करता हूं, लेकिन फिर भी ये रेप कर दिया तुम्हारा, अच्छा मैं बताता हूं इसे, अब मैं इसे प्रोसिक्यूट करूंगा कोर्ट में, देखो अब मैं तुम्हारे बिहाफ पे इसे प्रोसिक्यूट करूंगा। तो कल वो बंदा बेल लगा दिया, एंटिसिपेटरी बेल, कि भाई एफआईआर हो गया रेप का, अब तो पुलिस पीछे पड़ी है, जज साहब बचाओ मुझे, क्या करो मुझे बेल दे दो, एंटिसिपेटरी बेल दो। एंटिसिपेटरी बेल का प्रोविजन कहाँ है पता है सब लोगों को?
Four thirty eight sir.
जी sir.
Yes sir, four thirty eight sir, four thirty eight.
पक्का?
Four three eight.
Session court और हाई कोर्ट का आगे सर।
अरे श्योर?
यस सर,
देख
Yes sir, sure
बिल्कुल।
लेना भाई, चार सौ सैंतीस है कि अड़तीस है कि उनचालीस है, जरा क्लियरिटी हो जाए इस बात पे, है ना?
sir. Sir अड़तीस है सर।
सर चार सौ अड़तीस है।
बाकी जिनको नहीं है वो चेक कर लीजिएगा जाकर के, क्लैरिटी रहे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो अब बात है कि जज साहब हमसे पूछेंगे वही साहब आप, आप कौन होते हो? अरे स्टेट आया है, बात समझ में आता है, स्टेट एक पार्टी है जी, state versus so and so, नाम नहीं लूंगा मैं, state versus so and so, जो बंदा accused है, तो स्टेट एक पार्टी है, एक पार्टी जो रेप किया है, रेपिस्ट है वो है, आप कौन हो, हु आर यू? तो मैं कहूंगा जज साहब मैं तो प्रोसिक्यूट्रिक्स का वकील हूं, Victim का वकील हूं। प्रोसिक्यूट्रिक्स उसको बोलते हैं, किसको बोलते हैं पता है?
यस सर, जिसका रेप हुआ था सर।
यस सर, जिसका रेप होता है।
जिसका रेप हुआ। अच्छा चलो मान ले,
आई मीन सर नहीं नहीं सर, जो सर लेडीज Victim है सर।
मतलब जिस जिस सर जिस सर जिसका जिससे रिप्रेजेंट करता था रिप्रेजेंट करता
ठीक है, ठीक ठीक है, इसलिए बोलते हैं ताकि नाम नहीं आए, ताकि लोग में बदनामी ना हो, क्योंकि हमारे समाज में हमने क्या बना दिया भाई, जिसका रेप हो गया वो तो उसका जीने का कोई अधिकार ही नहीं, मार दो उसको, खत्म करो, यही करते हैं। तो उस चीज से बचने के लिए उसका नाम ना आ जाए, पड़ोस वाले दबाव ना डालने दे कि अब क्या करेगी बच के, कुआं में कूद जा, है ना। तो LAW भी इसका थोड़ा ध्यान रखता है, प्रोसिक्यूट्रिक्स लिखता है, पता ना चले किसके बारे में बात हो रही है, समझ में आ गया? इसलिए तो भाई जज साहब कल पूछेंगे मुझसे कि वकील साहब आप क्यों आ गए, तो मैं क्या जवाब दूंगा, क्या जवाब दूंगा? वो कहेंगे स्टेट तो है, स्टेट है, accused है, आपका लोकस है क्या, आप क्यों आ गए?
सर सर सुप्रीम कोर्ट का विषय है।
तो भाई जज साहब का एक यार बहुत खराब आदत है, जज साहब आपकी बात को नहीं सुनेंगे, वकीलों की बात की सुनते नहीं है। दिक्कत यह है, वो किसकी सुनेंगे? जजमेंट की सुनेंगे, हायर कोर्ट के जजमेंट की सुनेंगे। और एक अच्छा वकील वही होता है जो जजमेंट ले करके जाए कोर्ट में, और जरूरत पड़े तो बोले ये पकड़िए, ये पैराग्राफ है, यहां से आप पढ़ लीजिए, ताकि उनको समझ में आ जाए। हमारा काम होता है जज साहब को समझाना, ठीक है। चलिए देखते हैं माननीय सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने अभी रिसेंटली victims right को लेकर के क्या टिप्पणी करी है, क्या बात कही है, इसको समझने का प्रयास करते हैं। लेकिन उससे पहले ये केस को पढ़ना चूंकि रिसेंट है तो एग्जाम में भी जरूरी है। रिसेंट देखो, देखो डेट क्या है, क्या है जी डेट है 2022। 2022 अभी आशीष मिश्रा वाली बात सुने थे, आशीष मिश्रा का बेल कैंसिल हुआ था। अरे वही केस है ये,
आठ जून का है सर ये।
यस सर, इसको
यस सर, ये मतलब सर
8 जून का है, ये लो
Victim को
सर
हाँ सर।
डिफाइन कर दिया था।
अठारह।
अप्रैल का है, ठीक है, अप्रैल का है, डिसाइडेड 18 अप्रैल को है, तो अभी रिसेंट ही है। तो भाई वैसे तो आशीष मिश्रा वाला केस बहुत ज्यादा हाईलाइटेड हो गया, क्यों हो गया भाई? इसमें तो प्रोटेस्टर्स थे, किसानों को कुचल दिया गया और उन किसानों को सुना नहीं गया, जिसको कुचल दिया गया, जिसको मार दिया गया, जब इनका बेल हो रहा था नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में या हाई कोर्ट में भी, इंक्लूडिंग हाई कोर्ट, तो उन बेचारे गरीब फार्मर्स को कोई नहीं सुना। और यह कहा गया कि भाई आपको सुनना वाजिब नहीं है, जरूरी नहीं है। क्यों? स्टेट है आपके लिए, स्टेट आपको डिफेंड करेगा, घंटा डिफेंड करेगा। कैसे डिफेंड करेगा? स्टेट जब बिक जा रहा है, इनके पीपी जब बिक जा रहे हैं, पैसे से खरीद लिए जा रहे हैं, तो क्या अपोज करेगा? आपको जान करके आश्चर्य होगा, मुझे बोलना नहीं चाहिए, इस प्रोफेशन में कई दिनों से हूं, कई सालों से हूं, तो मुझे पता है, and this is unfortunate but this is truth कि पीपीज को खरीद लिया जाता है। किस लिए खरीदा जाता है? कि आप कुछ बोलना मत। वकीलों को पैसा किस लिए दिया जाता है? बोलने के लिए। लेकिन एक क्लास है, वकीलों का एक क्लास है जिनको चुप रहने के लिए पैसा दिया जाता है, पीपीस। मैं ये नहीं कहूंगा कि इस पूरे भारतवर्ष के जितने भी पीपीज हैं सब बिक जाते हैं, no, it is not the case, but ये बहुत ज्यादा प्रिवलेंट है, अनफॉर्चुनेट है, तो इसको कोई दिल पे ले ले तो अलग बात है, लेकिन ट्रूथ तो यही है, ट्रूथ यही है। तो पैसे दे करके खरीद लेते हैं। तो इसमें क्या होता है, Victim का राइट पता ही नहीं चलता यार, पता ही नहीं चलता Victim का, जिसके साथ जो हुआ है वो पिक्चर में नहीं है, वो तो सीन में है ही नहीं। स्टेट ने केस कर दिया, सामने वाला पार्टी ने बेल लगाया, ट्रायल चला, पीपी को चुप करा दिया, ये लो पकड़ो, वो चुप हो गया।
केस जीत गया, बाहर घूम रहा है, दूसरे, दूसरे बार जाकर रेप करेगा किसी का, दूसरे बार भी पीपी को पैसा खिला देगा, चीजें बिगड़ जाएगी। तो इसलिए जरूरी है कि Victim का राइट जो है उसको पहचानना। तो हम इग्नोर करते आ रहे थे, लॉज थे, लॉज इवॉल्व हुए, लेकिन फिर भी कितना प्रैक्टिस में होता है ये देखना जरूरी है। तो फिर से सुप्रीम कोर्ट ने रिमाइंड कराया कि एक बार और सही रिमाइंड कराता हूं। और ये जो गलती है वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट छोड़ो, ये छोटा मोटा कोर्ट है इसको छोड़ो, अरे हाई कोर्ट तक गलती कर रहा है, हाई कोर्ट तक बेल दे दे रहा है बिना Victim को सुने हुए, छोटा मोटा करे, वो भी Allahabad high court, can not believe man, हो जाता है। चलो देखते हैं, फिलहाल हम LAW से ताल्लुकात रखेंगे, ये सब कहानियां तो चलती रहेगी। तो क्वेश्चन कुल मिलाकर के क्लियर हो गया, समझ में आ गया कि Victim का क्या राइट है और केस के किस किस स्टेज पे राइट है Victim का। क्या वो अपना खुद का वकील रख सकती है? यदि हैसियत है उसका तो खुद का वकील रख ले, क्या ऐसा करना वाजिब है? या फिर यदि हैसियत नहीं है वकील को का फी देने का, तो फिर क्या करे वो? क्या अपने राइट को रिलिंक्विश कर दे, छोड़ दे कि चलो भगवान यही चाहते थे कि मेरा रेप हो जाए तो क्या कर सकते हैं। और यदि ऐसा होगा तो क्या होगा? कुछ हो या ना हो, लेकिन उसके दिमाग में इनजस्टिस का जो, जो धब्बा है वो जिंदगी भर कभी मिटता नहीं है। इनजस्टिस का जो दर्द होता है ना, वो पूरी जिंदगी तक आपके अंदर होता है। इसीलिए लोग केस लड़ते हैं कि अब जो होगा देखा जाएगा, छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि उनको पता है कि ये केस नहीं भी करेंगे तब भी जिंदगी भर उनको अफसोस करना पड़ेगा कि मुझे जस्टिस नहीं मिला, और इनजस्टिस बहुत खतरनाक होता है। तो चलिए हम क्वेश्चन समझ गए हैं कि क्या है, और डायरेक्टली हम इतना कहानी को कट शॉर्ट करते हैं ताकि आपको समझ में आए। डायरेक्टली हम आंसर जो है माननीय सुप्रीम कोर्ट का क्या इनका ऑब्जर्वेशन है उसको डायरेक्ट हम पढ़ने का प्रयास करते हैं। कंटेंशन यहाँ पे पैराग्राफ 12 में है और यहाँ पे यहाँ से आप स्टार्ट कीजिए। It was further pressed that the bail order was passed in the mechanical manner with non-application of mind, rendered it illegal and liable to be set aside. The learned counsel, senior counsel also pointed out that during the course of online proceedings, counsel for, for the complainant victim were disconnected. सुना ही नहीं गया उसको यार, डिस्कनेक्ट कर दिया गया या डिस्कनेक्ट हो गए तो क्या आप बेल ऑर्डर पास कर देंगे? मजाक चल रहा है क्या? And we are not heard by the high court. High court भी नहीं सुना। It was stated that their application for rehearing the bail application was also not considered by the High Court. क्यों नहीं किया कंसिडर पता नहीं, इन्फ्लुएंसर लोग थे, हो सकता है नहीं सुना। Learned senior counsel also drew our attention in FIR this, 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 this.
Witness of the incident this this, ये सारा चीज बताया है, जिसमें बताया गया कि भाई नहीं सुना गया कुल मिला करके। अब, अब बात आती है कि क्या होना चाहिए। देखो यहाँ पे on the other hand Shri Ranjit Kumar, ये सब छोड़ो, ये सब तो चलो पता चल ही गया है। अब हम डायरेक्ट आते हैं एनालिसिस पे। एनालिसिस पे ये एनालिसिस में पहला क्वेश्चन हमारा आज का टॉपिक है। पहला क्वेश्चन सुप्रीम कोर्ट अब एनालाइज कर रहा है, ये सब फैक्ट को देख लिया कि नहीं सुना गया, हाई कोर्ट भी नहीं सुना, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भी नहीं सुना, आप एनालाइज कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के पास मैटर पहुंच गया है। And question is, having heard the learned senior counsel for the parties at considerable length, we find that the following questions fall for our consideration. मैंने आपको बताया है कि जब सुप्रीम कोर्ट में कुछ देते हैं तो वो क्वेश्चन फ्रेम करते हैं, पहले कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चंस फ्रेम करते हैं, उसका जवाब देते हैं। पहला क्वेश्चन इन्होंने फ्रेम कर दिया और कहा कि whether a victim as defined under section 2WA of the Criminal Procedure Code 1973, hereinafter CRPC, is entitled to be heard at the stage of adjudication of bail application of an accused. पहला ही क्वेश्चन कर दिया, क्या इनका क्या राइट है, पहले ही इसको डिसाइड करेंगे। अब कैसे डिसाइड करते हैं वो आप पैराग्राफ 16 से देख सकते हैं। हेडिंग दिया है victims right to be heard, क्या है भाई देखते हैं। और जब सुप्रीम कोर्ट एनालाइज करता है तो पूरा देश विदेश का सारा चीज आपके सामने ला करके खड़ा कर देता है, ताकि एक स्पीकिंग ऑर्डर लगे। मैंने आपको स्पीकिंग ऑर्डर के बारे में बताया है, एक आम व्यक्ति भी इसको पढ़े, चाहे उसको लॉ की नॉलेज हो या ना हो, उसको समझ में आ जाए कि भैया स्टेट एक पार्टी था, बात समझ में आ रहा था, एक्यूज एक पार्टी था, वो बात समझ में आ रहा था, लेकिन जिसके साथ घटना हुई, जिसके साथ जिसका रेप हुआ, वो पिक्चर में नहीं है। और यदि उसको पनिश भी कर दें एक्यूज को, तो भैया जिसके साथ हुआ उसको क्या मिला यार, उसको क्या मिलेगा, उसको कौन कंपनसेट करेगा? तो इसी तरीके से लॉ इवॉल्व होता है। Until recently, criminal law had been viewed on a dimensional plane wherein the court were required to adjudicate between the accused and the state. मैंने आपको जो बताया था, accused एक तरफ, स्टेट एक तरफ, reason best known to you. The victim, the de facto sufferer of a crime, had no participation in the adjudicatory process and was made to sit outside the court as a mute spectator. एक मूक दर्शक की तरह उस व्यक्ति को, Victim को बैठना पड़ता था कोर्ट के बाहर, उसका कोई सेइंग नहीं था, वो डिजेक्टेड फील करता था, अंदर से दुख होता था, साला मेरे साथ हुआ है और कोई सुन ही नहीं रहा मुझे, पीपी साहब को सुन रहा है, अरे मेरा कौन है, कौन सुनेगा। However, with the recognition that the ethos of criminal justice dispensation to prevent and punish crime, the surreptitiously turned it back on the victim.
The jurisprudence with right to respect to the right to right of victims to be heard and to participate in criminal proceeding. अब ये स्टार्ट कर रहा, माहौल बना रहा सुप्रीम कोर्ट की, भैया ऐसा लॉ अब धीरे धीरे इवॉल्व कर रहा है, क्रिमिनल Jurisprudence बढ़ रहे हैं, इवॉल्व कर रहे हैं, जिसमें कई सारे लॉज हैं जिसमें ऐसी बात कही गई कि Victim को भी सुनो। फिर ये बात करता है इंडिया, चलो छोड़ो, इंडिया से बाहर बात करता है, पॉजिटिवली इवॉल्व करने की बात करता है, इंडिया से बाहर की बात करता है। इसमें इंटरनेशनली क्या क्या हो रहा है with respect to this question. Internationally, the UN Declaration of Basic Principle of Justice for the Victim of Crime and Abuse of Power 1985, which was adopted by UN Nations General Assembly Resolution 4034, was a landmark in boosting the pro-victim movement. इस तरीके की बात करता है, और भी चीज Victim को डिफाइन किया गया, उनको प्रोटेक्शन की बात करी गई। तो सिर्फ किताब में ही है क्या? उसको किताब से बाहर भी लाओ ना। किताब में तो है, आपने अडॉप्ट कर दिया, यूएन ने पास कर दिया, लेकिन क्या हो रहा है उसमें? क्या आपका कोर्ट फॉलो कर रहा है? हाई कोर्ट तक नहीं कर रहा है, लोअर कोर्ट को छोड़ दीजिए, तो क्या करोगे? इसको किताब में रखे रहोगे? फिर बात करता है दूसरे पैराग्राफ में 18 में, दूसरे कंट्री में और क्या क्या चीजें हैं। Amongst the other nation the United States of America, obviously हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, the largest democracy of the world, हम डेमोक्रेटिक कंट्री की बात करेंगे कि दूसरे कंट्री में क्या है। Had also made two enactment of the subject on the subject, the victim of crime in 1984, which under which legal assistance is guaranteed to the crime victims and the victims right and restitution of act इतना। फिर बात करता है दूसरे कंट्री के, कनाडा की बात करेगा, ऑस्ट्रेलिया की बात करेगा, कहां कहां की क्या है, और सब में देखो ऑस्ट्रेलिया का यहाँ लिखा हुआ है, कनाडा का यहाँ लिखा हुआ है, सब में बताता है कि इस तरीके की बात है, इस तरीके का Jurisprudence इवॉल्व हो रहा है, तो हम पीछे क्यों रहे हैं भाई? हमारे जजेस को क्यों नहीं ट्रेन किया जाए? हाई कोर्ट तक नहीं सुन रहा है। चलो ये सब भी बात हो गया। फिर अब अपने कंट्री में आएंगे, देश विदेश घूम लिए, अब अपने कंट्री में आए और यहाँ पे बात करता है एक सौ चौवन लॉ कमीशन का एक सौ चौवनवा रिपोर्ट। इसी बात पे था कि Victim का क्या, क्या रोल है, कंपनसेशन दिया जाए या नहीं दिया जाए, क्या रोल है, इसको, इसको सुनने के लिए जज बाध्य होगा या नहीं होगा, इस पे बात करता है। तो इस, इस रिपोर्ट में भी पाया गया साहब 2003 में कि भाई to be impleaded as party the committee recommended the rights of the victim as और his her legal representative, चाहे वो खुद या फिर उसका वकील, लीगल रिप्रेजेंटेटिव मतलब वकील, to be impleaded as a party in every criminal proceeding where the charges punishable with 7 years imprisonment or more. Law commission का रिपोर्ट है, अपने ही कंट्री का है, फिर भी हाई कोर्ट फॉलो नहीं कर रहा। कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है। फिर बात करता है और एनालाइज करने की बात करता है। It was further recommended that the victim to be armed with a right to be represented by an advocate of his or her choice. बोला भैया ऐसे ऐरा गैरा वकील मत दे देना उसे, उसके चॉइस का वकील उसके पास होना चाहिए। रिप्रेजेंट भी करेगा, हर एक स्टेज पे करेगा, बाद में आकर के पता चलेगा। और कैसा वकील होगा, ऐसा नहीं किसी को खड़ा कर दो, नहीं, जिसको बोल रही है उसको खड़ा करो। ये बात यहाँ पे कोर्ट मेंशन करता है। And if she और ही, ही और she is not in position to afford the same, यदि उस वकील का फी देने का हैसियत उनके पास नहीं है तो, <clears throat> तो बोल रहा है कि to provide an advocate at the state expense. State की जिम्मेदारी है, स्टेट का वकील रहेगा लेकिन स्टेट के खर्चे पे उसको एक अलग वकील दो ताकि उसके बात को वो रख सके, क्योंकि पीपी को तो चुप कर, चुप करा देते हो पैसे दे करके, उसका अपना वकील रहेगा तो उसका भी सेइंग होगा ना। द victims right, हालांकि ये बात नहीं लिखा कि पैसे दे करके चुप करा दोगे, लेकिन अंदरूनी बात है यार, तो वो बात तो पता ही है आपको। द victims right, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि ज्यादा लोड नहीं लेते हैं क्योंकि उनको पैसा मिलता नहीं है, जब वकील को पैसा मिलता है तो वो बहुत एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं। तो ये भी चीज है कि गवर्नमेंट जॉब वाले वही ऐसे ही होते हैं, आईएएस अधिकारी को देख लो, पैसा हर महीने के तीसवां दिन आ जाता है, बाकी क्या फर्क पड़ता है। तो वो वाली चीज है, कौन मेहनत करे, वो वाली भी चीज है। The victim's right to participate in criminal trial and his or her right to know the status of investigation and take necessary steps or to be heard at every crucial stage of the criminal proceedings, including at the time of grant of cancellation of bail, were also duly recognized by the committee. ये बोल रहा है कि भाई सुनना तो छोड़ दो, सुनना तो है ही, हर एक स्टेज पे, चाहे बेल हो, एंटिसिपेटरी बेल हो, रेगुलर बेल हो, ट्रायल हो, कुछ भी हो, उसका वकील होना चाहिए, ये राइट है। Repeated judicial intervention coupled with the with the recommendations made from time to time as briefly noticed above prompted the parliament to bring into force the Code of Criminal Procedure Amendment Act 2008 और 2008 में ये चीजें अमेंड की गई, which not only inserted the definition of victim under section 2WA but also statutorily recognized various rights of such victim at different stages of trial. बोला कि 2008 में आकर के जब प्रेशर पड़ा बाहर से, दूसरे कंट्री से, कोर्ट से, तब जाकर के 2008 में अमेंड किया गया CRPC को और Victim शब्द को इंक्लूड किया गया हमारे CRPC में, जो कि अभी भी मौजूद है लेकिन उसका प्रैक्टिकल इंप्लीकेशंस है ही नहीं। तो प्रैक्टिकल इंप्लीकेशंस के लिए जजमेंट डालना बहुत जरूरी है। फिर आगे कहता है अगले पैराग्राफ में, it is pertinent to mention that the legislature has thoughtfully given a wide and expansive meaning to the expression victim, which means, क्या है Victim का डेफिनेशन ये भी जरा देख लें, जो कि 2WA में लिखा हुआ है, इस बात का ध्यान रखें। Which means a person who has suffered any loss or injury caused by reason of the act or omission for which the accused person has been charged, and the expression victim includes his or her guardian or legal heirs. Question यदि आता है कि क्या Victim का मतलब सिर्फ वही व्यक्ति जिस, जिसके ऊपर वो बीता है, जिस जो एग्रीव्ड है वही, नहीं, कोई जरूरी नहीं, उसके लीगल हेयर्स भी, जिसका रेप हुआ क्या वही सिर्फ Victim है, नहीं, within the meaning of definition of the victim उसके लीगल हेयर्स भी Victim कहे जाएँगे और वो भी कोर्ट में अप्रोच कर सकते हैं। ये इसको वाइड किया गया है ताकि उनको जस्टिस मिल पाए, अदरवाइज उनको कोई जानता नहीं। फिर सुप्रीम कोर्ट कहता है this court in this case while dealing with the question regarding the victim's right to file an appeal under section 372 of the CRPC observed that there was need to give adequate representation to victim in criminal proceedings. The court therein affirmed the victim's right to file an appeal against an order of acquittal. In this case was primarily concerned with the different legal issue. It will be fruitful in the present context to take note of some of the observation made therein. बोला कि पहले भी केसेस हुए हैं इससे रिलेटेड, उसमें भी victims राइट्स को लेकर के टिप्पणी करी गई है दिस कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। देखते हैं उसको थोड़ा बहुत, बोला कि जो रिलेवेंट है उसको हम यहाँ पे डालते हैं। क्या कहा जी, क्या कहता है सुप्रीम कोर्ट? कहता है कि what follows in a trial is often secondary victimization through repeated appearance in court in a hostile or a semi hostile environment in the courtroom. कह रहा है कि यार Victim के साथ क्या करते हो, एक बार तो उसके साथ जो हुआ सो हुआ, दूसरी बार क्या कर रहे हो, उसको बुला बुला करके डेट पे डेट दे करके दौड़ा दौड़ा करके उसके साथ दूसरा विक्टिमाइजेशन कर रहे हो, सेकेंडरी विक्टिमाइजेशन यहाँ पे देखो दूसरी बार कर रहे हो तुम, एक बार तो हो गया उसके साथ जो होना था। Through repeated appearance in court in the hostile, कोई भी आ रहा कुछ कमेंट करके चला जा रहा, accused वाला आ रहा है वो कुछ कमेंट करके चला जा रहा है, accused का वकील आ रहा है कुछ अनाप शनाप क्वेश्चन पूछ रहे हैं। कभी और बात करेंगे क्वेश्चंस किस तरीके से पूछे जाते हैं क्रॉस एग्जामिनेशन में, विल टॉक लेटर कभी और, लेकिन आज के लिए बस हम यहाँ फोकस करते हैं। तो बोल रहा है कि ये सेकेंडरी विक्टिमाइजेशन है, उसको प्रोटेक्ट करो through repeated appearance in court in a hostile or a semi hostile environment in the courtroom. Till some time back, secondary victimization was in the in the form of aggressive and intimidating cross examination. मैंने बताया आपको, मैं इंटर्नशिप कर रहा था, मैं ज्यादा समय नहीं लूँगा, संक्षेप में मैं इंटर्नशिप कर रहा था, रेप का केस था, हमारे सीनियर थे, उस, उनको चाहिए था कुछ निकलवाना था लड़की से। उन्होंने क्वेश्चन पूछा, मैडम आपको सेक्स करने में तो बड़ा मजा आता है।
लड़की झल्ला गई और झल्लाने के चक्कर में इतनी ब्लंडर कर दी कि सारा केस खराब कर दी, गालियां सुनाने लगी advocate को। बस इतना ही तो काम था, सारी चीजें निकल गई। इसीलिए जब आप कोर्ट में होते हैं दिमाग को शांत रखें, अदरवाइज वकील आपसे कई गुना ज्यादा चालाक है, थोड़ा भी इधर उधर किए सारा केस खराब कर देगा। कई बार जब आप आर्ग्यू करेंगे, जब आप वकील बनेंगे आर्ग्यू करेंगे, जब आर्गुमेंट चल रहा है बीच में दूसरा वाला वकील कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ पॉइंट करना शुरू करेगा, कुछ ना कुछ धीरे से बोलेगा, कुछ ना कुछ करेगा ऐसे कि यार तुम्हारा प्लेंट खराब है, तुम्हारा पिटिशन खराब है, देखो कितना बेकार पिटिशन है, जानबूझकर धीरे धीरे। The whole purpose is to distract you. यदि तुम अपने फ्लो में जो हो उसको छोड़ करके यदि तुम उसके, उसके छोटे छोटे धीरे धीरे जो बोल रहा है ना उस पर यदि आ गए ना तो पूरा केस आप खराब कर दोगे। जो आर्गुमेंट करना वो नहीं करोगे, उससे भिड़ जाओगे, उससे आपका नुकसान होगा, क्योंकि जज आर्गुमेंट सुनता है, जज उसको कुछ नहीं करेगा, वकील को कुछ नहीं करता, कोई जज का मजाल नहीं कुछ कर दे। लेकिन आपको कई चीजों को ध्यान रखना है, उसको छोड़ना है। जैसे क्रॉस एग्जामिनेशन की बात की रही है, मैं कभी सेपरेट वीडियो बनाऊंगा कि किस तरीके से उसमें चीजें हुई थी और लड़की क्यों झल्ला गई, बस शॉर्ट में मैं भी बता रहा हूं। तो ये कहा रहा है कि ये सेकेंडरी विक्टिमाइजेशन है, but a more human interpretation of the provisions of the Evidence Act 1872 has made the trial. ये सब बताया है कि भैया हमने पहले भी बताया है, इसमें कहा है कि भाई इनको रिप्रेजेंटेशन देना चाहिए। अब अभी की बात करता है, इस, इस बार जो 2000 अभी, अ, अप्रैल में आया उसके बारे में बात करता है। पैराग्राफ 8 क्या है? The right of victims and indeed victimology. Victimology एक, एक पूरा Jurisprudence ही है जिसमें हम Victim के राइट्स के बारे में बात करते हैं। एक बहुत उभरता हुआ यह भी क्षेत्र है, आप लोग चाहें तो इसमें भी आगे बढ़ सकते हैं। Indeed, indeed victimology is an evolving jurisprudence and it is more than appropriate to move forward in a positive direction rather than stand still or worse, take a step backward. बोला ये सब नहीं करो, आगे बढ़ो। A voice has been given to victim of crime by parliament. बोला कि पार्लियामेंट ने इसे वॉइस दिया है, बोलने के लिए दिया है, एंड जुडिशरी एज वेल, क्योंकि जुडिशियल डिसीजंस भी बहुत सारे हैं जिसमें ये बताया गया है कि इनका राइट। अब बोल रहा है कि and that voice needs to be heard, लेकिन वो वॉइस सुनाई नहीं दे रहा, कोई खड़ा नहीं हो रहा उसके लिए। तो वॉइस जो पार्लियामेंट दिया है, वॉइस जो कोर्ट दिया है, वो वॉइस हमें सुनाई क्यों नहीं देता? तो जज यहाँ पे कह रहा है कि voice has been given to the victims by parliament and judiciary and that voice needs to be heard and if not already heard, और यदि अभी तक नहीं सुनाई दिया है, it needs to be raised. तो इस वॉइस को बढ़ाओ, ऊपर करो, इसकी आवाज को ऊपर करो, तेजी में बोलो, जोर से बोले।
It needs to be raised to a higher decibel so that it is clearly heard. भाई प्रेजेंटेशन तो दोगे, और ये कोर्ट का फाइंडिंग है through this case, this case कि आपको ये देना पड़ेगा। चलो आगे बढ़ते हैं, और भी बात है इसमें, और भी बात, 10 मिनट और बचा है, इसको देखने का प्रयास करते हैं। It cannot be gainsaid that the right of victim under the amended CrPC are substantive, enforceable and are another facet of human rights. The victim's right therefore cannot be termed or construed restrictively like a brutum fulmen. ये सब थोड़ा जज साहब कुछ कुछ करते हैं, ऐसा ऐसा वर्ड लिखेंगे कि आम आदमी को समझ में नहीं आए, कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है, तो इतना लोड मत लिया करो। तो बोल रहा है कि भाई ऐसा नहीं होना चाहिए कि बिल्कुल इसका मतलब होता है कि इनइफेक्टिव जजमेंट कोई ऐसा है तो सिर्फ इनइफेक्टिव जजमेंट जैसा नहीं लगना चाहिए, यदि आप कुछ बोल रहे हैं उसका इफेक्ट होना चाहिए, इसीलिए ये बात यहाँ पे कही जा रही है। वी रिट्रेट, बोला we reiterate that these rights are totally independent, incomparable and are not accessory or auxiliary to those of the state under CrPC. The presence of state in the proceeding therefore does not tantamount to according a hearing to a victim of crime. बोला कि स्टेट का प्रेजेंस तो है ही, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि Victim का प्रेजेंस आप गायब कर दो, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। Victim का भी राइट है, उसका भी वकील होगा, उसको वकील नहीं है तो आप प्रोवाइड करो, लेकिन उसको सुनो और इतना सुनो कि वो जोर से बोले और उसे डेसिबल को इंक्रीज करो जैसा बता रहा है। तो कुल मिला के कहने की ये बात हुई कि भैया एवरी स्टेज पे आपको सुनना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, देखो एक दो और पैराग्राफ है। A victim within the meaning of CrPC cannot be asked to await the commencement of trial for asserting his or her right to participate in the proceeding. कई बार कहते थे कि भाई बेल के स्टेज पे Victim क्या सुनेगा भाई, ट्रायल में होगा, ट्रायल में चले जाना। कोर्ट बोला नो नो। इस केस में जब ये आर्गुमेंट हो रहा था दूसरे वाले सीनियर advocate कह रहे थे कि भाई bail should not become a mini trial, bail को आप मिनी ट्रायल मत बनाओ, इसलिए Victim को मत सुनो, यहाँ पे ट्रायल में सुन लेना। कोर्ट ने उसे नकार दिया, बोला no, this is not a good logic, सुनना पड़ेगा। तो Victim within the meaning of CrPC can not be asked to await, उसको बाहर नहीं बिठाया जा सकता। Commencement of the trial, trial शुरू होगा तब सुनेंगे, ये नहीं कहा जा सकता। For asserting her right to participate in the proceedings, he or she has a legally vested right to be heard at every step. Point to be noted, every step post the occurrence of an offense. Offense जब हुआ है उसके बाद हर एक स्टेज पे उसका राइट है कि उसको सुना जाए।
फिर कहता है कि such a victim has unbridled participatory rights from the stage of investigation till the culmination of the proceedings in an appeal or revision. We may hasten to clarify that victim and complainant informant are two distinct connotations in criminal jurisprudence. It is not always necessary that the complainant and inform, छोड़ो इसको, इसको छोड़ो। तो कुल मिलाकर के यहाँ पे फिर से क्लैरिफाई किया गया है कि भाई आपको राइट देना ही पड़ेगा, उनको सुनना ही पड़ेगा, दूसरा कोई राइट, कोई ऑप्शन नहीं है। थ्रू दिस जजमेंट जब जज साहब आपसे पूछेंगे कि भाई आप क्यों आ रहे हैं, तो आपको कुछ नहीं करना है, यही पैराग्राफ पढ़ करके उनको सुना देना और कुछ नहीं करना, यही पैराग्राफ पढ़ के सुना देना है। हम लोग ये भी एज्यूम कर लेते हैं जज को सब कुछ पता है, नहीं पता यार, टाइम ही नहीं उनके पास, हो सकता है ये जजमेंट नहीं पता हो। वकील का काम है उनके काम को आसान करना। जजमेंट का इस तरीके से दो तीन कॉपी लेके जाना होता है और पैरावाइज जज साहब इसको देखिए, and therefore I have a good locus in this case, और इसीलिए मेरा वकालतनामा लीजिए और जब तक हम सबमिशन नहीं दें तब तक बेल नहीं दीजिएगा, इस बात का ध्यान रहे। तो ये तभी होगा जब लोग जानेंगे, लोगों को जानकारी होगी, अदरवाइज क्या होगा, किसी का रेप हो गया, किसी का मर्डर हो गया, किसी का कुछ हो गया, कोई लोड ही नहीं ले रहा है। नहीं, यदि आप कोशिश करेंगे तो जो बंदा किया है, accused है, उसको सजा मिलेगी, लेकिन थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। यदि आप नहीं पार्टिसिपेट करेंगे तो कोर्ट आपका वेट नहीं करेगा, कोर्ट बुला करके नहीं लाएगा आपको। ये आपका काम है कि आप कोर्ट के दरवाजे तक जाएं और कहें कि रुकिए, मुझे भी सुनिए। और यदि नहीं करते हैं तो कोर्ट में जो एविडेंसेस हैं जैसे हैं वैसे चलेगा और वो बंदा छूट जाएगा, बरी हो जाएगा, एविडेंसेस नहीं मिलेंगे और आपको सुना नहीं सुना क्योंकि आप गए नहीं वहां पर। तो ये जो राइट्स दिए गए हैं, अभी रिट्रिएट किए गए हैं, दोबारा बताए गए हैं, ये जरूरी है। और इस केस में चूंकि मैं कल जब रिप्रेजेंट करेंगे तो जरूर ये बात आएगा, क्वेश्चन आएगा, उठेगा तो उठेगा, तो उसके लिए you have to be very prepared. आपके लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये रिसेंट जजमेंट है, आशीष मिश्रा का जो जजमेंट है अभी रिसेंट जजमेंट है और ये बहुत ज्यादा हाईलाइट हुआ है ये प्रोटेस्ट को लेकर के, तो एग्जाम में भी आने का चांस है। तो आशा करते हैं कि इस छोटे से लेक्चर से कुछ जरूर सीखा होगा। कुछ सीखा या नहीं सीखा? हाँ
हाँ जी सर।
सीखा?
यस सर, बहुत कुछ सीखा सर।
ठीक है सर।
कुछ सीखा? क्या सीखा भाई?
Yes sir.
क्या सीख लिया ऐसा? हाँ
सर Victim का भी
सर Victim से राइट।
सर लोकस स्टैंडाई रहेगा।
कि बेल नहीं मिलेगा sir.
लोकस स्टैंड रहेगा। और कहाँ? Each and every stage of the trial, each and every stage, कहीं भी जब ऑफेंस हुआ है उसके बाद कहीं भी बेल हो, रेगुलर बेल हो, एंटिसिपेटरी बेल हो, कुछ और चीज हो, चार्ज फ्रेमिंग, हर जगह पे, हर जगह पे आपको सुना जाएगा, उसके बाद ही डिसीजन दिया जाएगा।
Every stage sir after जाकर
लेकिन वो सुना तब जाएगा जब आप रहोगे वहां पे, रहोगे तब जब आपको ये जानकारी होगी। जानकारी तब होगी जब आप पढ़ोगे, नहीं पढ़ोगे तो क्या होगा, क्या होगा? <laughs>
सर नई जानकारी होगी फिर।
पता ही नहीं
नहीं जानकारी होगी तो फिर क्या होगा, इनजस्टिस लेकर के घूमते रहिएगा। दो चार साल बाद किसी वकील के पास बैठिएगा चाय वाय पीने के लिए, अरे वकील साहब ऐसे हो गया, अब क्या करें, अब पछताए तो क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। सही समय पे सही काम आप नहीं करेंगे, दिक्कत होगा। तो आज के लिए बस इतना ही था। इस केस का नाम याद रखेंगे, इस केस में क्या हुआ, और भी दो तीन क्वेश्चंस थे, यदि आपके पास समय है इस केस को आप नोट कर दीजिए, आप उसको पूरा पढ़ लीजिएगा, बाकी और दो क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाएगा यदि समय है आपके पास तो। नहीं है तो कोई बात नहीं, चिल कीजिए, एंजॉय कीजिए। खाना खाने का टाइम हो गया है, जाइए खाइए और मस्त रहिए, ठीक है?
Yes, good night sir.
Okay, bye bye, good night, take care.
Thank you sir.
Hello
हाँ बोलिए।
सर, अभी आपने कहा था कि जब तक अ, आप सबमिशन नहीं देंगे जज को तब तक उसको बेल नहीं मिलेगी, इसका मतलब सर समझ नहीं आया।
नहीं आया समझ में? अरे भाई मतलब मैंने, चलो ऐसे समझो कि यदि मेरा कल केस है, ठीक है, तो मैं गया वहां और कहा जज साहब ऐसा है कि मैं रहा ये रहो मेरा वकालतनामा, मुझे इस Victim ने हायर किया साहब, तो हायर किया तो मैं इसका पक्ष रखूंगा।
यस।
तो सबसे पहले पक्ष रखने के लिए मुझे उस जरूरी कागजात जो उस बंदे ने फाइल किया है, जो accused ने फाइल किया है, यदि बेल है, लेट सपोज बेल है तो बेल का पूरा एप्लीकेशन होगा, उसका एक कॉपी मुझे दिया जा रहा है। डिफेंड क्या करें, पहले देखें तो सही आपने क्या फाइल करा। तो जो कल का डेट है ना जिसमें हम आर्ग्यू कर रहे हैं, मैं कह रहा हूं अभी रुक जाओ, इस दिन कल के डेट में मत करो कुछ फाइनल, मुझे पहले एक कॉपी दिलाओ और मुझे समय दो, मैं पढ़ूंगा, उसके बाद आर्गुमेंट करूंगा, मेरे आर्गुमेंट को सुनना, उसके बाद जो ऑर्डर पास करना होगा कर देना। मतलब कल आप नहीं करोगे, आप जज को क्या कर लिए, बांध लिए। वकील का काम होता है जज को बांध के रखना, अदरवाइज इधर उधर भागेंगे वो। हमें रास्ता दिखाना, इधर ही जाओ, इधर ऐसे चलना है। घोड़ा का देख रहे हो यहाँ टमटम वाला यहाँ लगा हुआ था आंख पे, इधर उधर ना देखे। तो वकील का काम ही होता है कि आप इसी डायरेक्शन में देखें। ये वकील चाहता है इस डायरेक्शन में देखें, दूसरा वकील चाहता है इस डायरेक्शन में देखें, जज को थोड़ा मैनेज करना पड़ता है। कुल मिलाकर के ऐसा ही होता है, ठीक है। तो ये चीज है, तुम हमें सुने उसके बाद पास करें ऑर्डर। और मुझे तब सुनोगे जब मैं प्रिपेयर करके आऊंगा, और मैं प्रिपेयर तब करूंगा जब मेरे पास डॉक्यूमेंट होंगे। तो पहले डॉक्यूमेंट दिलवा दो यार, उसके बाद हम देखेंगे, समझ रहे हो? चलो खाना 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 खाइए, एंजॉय कीजिए, bye bye, Good night, good night, good night.
Good night.
All the.